नमिश्कार मेरचा सिंग स्वागित करती हूँ हमारे खास कारिक्रम आज की राशी फल में आज बताएंगे कि आपका दिन कैसा बीतने वाला है पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईउं को करके आप परिशानियों जे छुटकारा पा सकते हैं तो जलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास जो आज का राशी फल मेश राशी कारिशेत्र में कोई विश्वास पात्र वेक्ती चल कर सकता है व्यापार में विस्तार की यूजना सफल होगी समाज में मान बढ़ेगा उपाई ओम भूमी पुत्राय नमा मंत्र का अधिक से अधिक जाब करें व्रिशव राशी कोई शुप समाचार प्राप्त होगा व्यवसाय में उन्नती होगी राजनीती की शेत्र में वर्चस्व कायम होगा उपाई निम्नमंत्र का 108 बार जाब करें ओम अमृत लक्षमे नमा मीथुन राशी माता से अकारण मत भेद हो सकते हैं भूमी संबंधित कारे में हानी होने की संभावना है कोई कीमती वस्तू अत्वाधन चोरी हो सकता है उपाई ओम शुम शुक्राई नमा मंत्र का स्पिटी की माला पर जाब करें करक राशी कारशेत्र में आने वाली बाधाई कम होंगी किसी महत्पून कारे के सिद्ध होने से मन में प्रशन साब बढ़ेगी कोर्ट का चहरी के मामले में पैर्वी ठीक से करें उपाई भैस की सेवा करें सिंग राशी नौकरी में पदोन्नती की योग बनेंगे व्यापार में नए प्रयोग लाबकारी सिर्द होंगे बेरोजगारों को रोजगार प्राप्त होगा उपाई किसी सुहागन स्त्री को हरे वस्त्र दान दे कन्या राशी कारिशेत्र में पहले से चली आ रही विग्न बादाएं कम होंगी आयके स्त्रोतों में व्रधी होगी नौकरी में पदोन्नती लाब ब्राप्त होने की संभावना रहेगी उपाई काली उड़त जल में प्रवाहित करें सर्प को दूद पिलाएं तुला राशी किसी महत्वपून कारे में सपलता मिलेगी व्यापार में नए सहयोगी बनेगे राजनीती में पद एवं प्रतिष्ठा बढ़ेगी उपाई श्री रामचरित मानस का पाठ करें व्रिशक राशी क्रोध पर नियंतरन रखें कारेशेत्र में सहयोगीों के साथ मतभेद उभर सकते हैं शत्रों से साबधान रहें उपाई शिबलिंग पर दूद चढ़ाएं धनू राशी किसी अन्यके विवाद में पढ़ने से बचें आपको जेल जाना पढ़ सकता है कारेशेत्र में व्यर्थ भिग्न आ सकता है उपाई भगवान श्री विष्णुजी के आराधना करें मकर राशी नौकरी में स्थान परिवर्तन के योग हैं कारेशेत्र में आतिदेक व्यस्थता बनी रहेगी किसी अधूरे कारे के पूरे होने के योग है उपाई माता सरिस्वती की पूजा करें कुम्ब राशी आविवाहित लोगों को विवास से सम्बंदित शुप समाचार मिलेगा यात्रा में गीत संगीत का लुद्फ उठाएंगे व्यर्थ व्याई से बचे उपाई भगवान शिव का गन्य के रस से अभिशेक करें मीन राशी व्याविसाय में ठहराव से शुप संभव है पडूसियों से सम्बंद अच्छे होंगे दीर्गकालीन विवात की समापती होगी उपाई चंदर मंत्र का 108 बार जाब करें जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दन्चारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तवाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे है से नियूस भारत के साथ हर काबर आपके साथ आपके हाथ